तो गाइज़ इस वीडियो में मैं आपको बहुत ही अच्छा ट्रिक शेयर करने वाला हूं जिससे आप अपने 1000 Subscriber बढ़ा सकते हो और बिल्कुल यार Active Subscriber बढ़ा सकते हो। अब Active Subscriber अगर आपके पास होंगे तो आपका चैनल fast ग्रो करेगा, क्योंकि दोस्तों क्या होता है, देखो बहुत सारे आप लोगों ने चैनल देखोगे youtube पे जिनके वन के प्लस Subscriber होते हैं, लेकिन उनके जो व्यूज़ है वो पचास भी नहीं आते। अब ऐसे Subscriber का कोई भी फ़ायदा नहीं है। अब इसका भी बहुत सारे रीज़न हो सकता है दोस्तों, जैसे कि आप लोग काफ़ी सारी गलती करते होंगे, सब फॉर सब करते होंगे, ठीक है, या फिर किसी भी एप्लीकेशन के थ्रू अपने Subscriber बढ़ाते होंगे। ऐसा करने से कोई भी फ़ायदा नहीं होता है, क्योंकि लोग आपको अनसब्सक्राइब करते हैं। साथ ही अगर आपके Subscriber भी है और अगर आपके व्यूज़ पचास भी नहीं आ रहे तो आपका चैनल भी ग्रो नहीं होगा, आपका जो चैनल का इंप्रेशन है वो भी बेकार होगा। अगर आपका चैनल मोनेटाइज आप कर लेते हो तो आपकी अर्निंग भी नहीं होगी, यानी पेमेंट आने में भी आपको बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। और अगर आपके पास वन के Subscriber प्लस है, ठीक है, आप इस तरीके से बढ़ा लेते हो और आपके व्यूज़ पचास भी नहीं आते, तो वहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा डीमोटिवेट होगा कि आपके पास इतने Subscriber है लेकिन व्यूज़ बिल्कुल भी नहीं आते, ठीक है, तो youtube पे आपका काम करने का मन नहीं करेगा। तो मैं आपको बता दूँ दोस्तों कि आप अपनी Active Subscriber किस तरीके से बढ़ा सकते हो। इस वीडियो में मैं आपको एक बहुत ही ज़बरदस्त ट्रिक शेयर करने वाला हूँ जो कि मैं खुद भी यूज़ कर रहा हूँ और उससे मुझे बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो रहा है, ठीक है। तो इस वीडियो को यार पूरा देखना, बिना स्किप किए तभी आपको फ़ायदा होगा। और वीडियो को लाइक करना अगर आपको पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना, सपोर्ट करना और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लेना ताकि आपको आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो यार ये जो ट्रिक है वो मैं मोबाइल के स्क्रीन पे ले जाकर आपको दिखाऊंगा, ठीक है। तो आप लोग ध्यान से देखना और अच्छे से समझने की कोशिश करना, और अगर आप इस ट्रिक को फॉलो करते हो तो आपको बहुत ज़्यादा फायदा होने वाला है। तो चलते दोस्तों मोबाइल की स्क्रीन पर, ठीक है।
तो यहाँ पे दोस्तों आप देखो मैंने वाई टी स्टूडियो में अपने चैनल को यहाँ पे ओपन कर रखा है और आप लोग यार वीडियो को स्किप मत करना, ये समझ के कि पुरानी ट्रिक है या बार बार आप लोगों ने देख रखी है, बिल्कुल नई ट्रिक मैं आपके साथ शेयर करता हूँ, इसलिए आप लोग ध्यान से देखना। यहाँ पे आप देखो व्यू मोड पे आपको क्लिक करना है, नीचे की तरफ जा, आपको जाना है, यहाँ पे टॉप वीडियोस लिखा हुआ है। यहाँ पे दोस्तों आपको youtube दिखाएगा कि आपके चैनल की ऐसी कौन सी वीडियो है जिस पर सबसे ज़्यादा व्यूज़ आपको मिल रहा है। तो यहाँ पे आप देखो ये वाली वीडियो मेरी वीडियो है और ये एक शॉर्ट वीडियो है जिस पर मुझे सबसे ज़्यादा व्यूज़ मिल रहा है। यहाँ पे आप देखोगे तो इस वीडियो को एनालिटिक पर आप लोगों को जाना है। एनालिटिक पर जाने के बाद यहाँ पर रीच पर जाना है। नीचे की तरफ आप जाओगे दोस्तों तो वाई टी स्टूडियो में हमारे पास एक फीचर होता है जिसे हम देख सकते हैं कि हमारी जो वीडियो है वो youtube किस वीडियो के सजेशन में दिखा रहा है, यानी कौन सा ऐसा यूट्यूबर है जिसके सजेशन में youtube हमारी वीडियोस को भेज रहा है। तो यहाँ पे आप देखो इस तरीके से दिखाएगा, यानी कि ग्यारह परसेंट जो है ये वीडियो के सजेशन में youtube मेरी वीडियो भेज रहा है। तो मैं यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ इस वीडियो को और हम लोग यहाँ पे देखते हैं कि ऐसा कौन सा यूट्यूबर है। तो यहाँ पे आप देखो ये जुन्नू की टेक जो चैनल है भाई का, इनकी वीडियो के सजेशन में youtube मेरी वीडियो को दिखा रहा है, इस वजह से मुझे मेरी वीडियो पे ज़्यादा व्यूज़ बढ़ रहा है। अब मैं आप लोगों को बताता हूँ दोस्तों ट्रिक जो है वो यहीं से स्टार्ट होती है, आप लोग ध्यान से देखना, ठीक है। आप लोगों भी, आप लोगों को भी जाना वाई टी स्टूडियो में और इस तरीके से आप लोग चेक कर लोगे कि आपका एक ऐसा कौन सा चैनल है। आप देखो यहाँ पे ये जो चैनल है दोस्तों वो मेरी ही कैटेगरी से रिलेटेड वीडियोस अपलोड करते हैं। तो यहाँ पे जो मुझे Subscriber मिलेंगे बिल्कुल Active Subscriber मिलेंगे, ठीक है, क्योंकि ये भी टेक चैनल, टेक चैनल है इनका और मेरा भी टेक चैनल है, तो मैं भी जो वीडियोज़ अपलोड करूँगा वो जो इनके जो Subscriber है वो भी देखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोगों को इस यूट्यूबर को टारगेट करना है। जैसे फॉर एग्जांपल आप देखोगे यहाँ पे तो मैंने यहाँ पे ओपन किया तो जुन्नू के टेक का यहाँ पे चैनल आया है, ठीक है, यानी कि youtube जो है मेरी मोस्ट पॉपुलर जो वीडियो है वो इस यूट्यूबर के सजेशन में दिखा रहा है। अब मैं इसका किस तरीके से यूज़ कर सकता हूँ, तो यहाँ पे आप देखोगे दोस्तों कि जो youtube है, youtube पे लोग जुन्नू के टेक से रिलेटेड क्या कीवर्ड सर्च करते हैं, यहाँ पे आप देखोगे तो यहाँ पे मैंने लिख दिया जुन्नू के टेक, तो यहाँ पे आप देखोगे ऑटोमेटिक आ रहा है यहाँ पे काइन मास्टर, इंस्टाग्राम फॉलोवर्स। तो ये कुछ ऐसे कीवर्ड है दोस्तों जो कि जुन्नू के टेक चैनल से रिलेटेड लोग सर्च करते हैं, ठीक है।
अब इन कीवर्ड को मैं अपनी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में यूज़ कर सकता हूँ। साथ ही दोस्तों आप यहाँ पे देखोगे तो जो जुन्नू की टेक है इस बाइक के ऊपर मैंने वीडियो बना भी रखा है, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग जो है उस यूट्यूबर के ऊपर एक वीडियो भी क्रिएट कर सकते हो, प्रॉपर वीडियो, और आप लोगों को इससे फ़ायदा ये मिलेगा दोस्तों कि YouTube आपकी वीडियो को उसी यूट्यूबर के सजेशन में दिखा रहा है, तो उनके जो Subscriber है आपकी वीडियो को वॉच करेंगे, ठीक है। साथ ही आपकी जो वीडियो है उसी यूट्यूबर के सजेशन में YouTube दिखाएगा। यहाँ पे आप देखो इस तरीके से मैंने यहाँ पे जुन्नू के टेक बाइक के ऊपर एक वीडियो बनाई थी और यहाँ पे टाइटल में जुन्नू के टेक यहाँ पे चैनल को मेंशन कर रखा है। इस वजह से YouTube अब मेरी वीडियोस को जो है जुन्नू के टेक चैनल जो है उसके सजेशन में भेज रहा है। यहाँ पे आप देखोगे एक पहले भी मैंने वीडियो बनाई थी इससे पहले, यहाँ पे आप देखो जुन्नू के टेक के ऊपर, ठीक है। तो यहाँ पे इसी तरीके से दोस्तों आप लोगों को काम करना है, यानी कि आप लोगों को पहले तो पता करना है कि आपकी जो मोस्ट पॉपुलर वीडियो है वो YouTube किसी यूट्यूबर के सजेशन में भेज रहा है। उसके बाद उस यूट्यूबर को आप लोगों को टारगेट करना है जो कि आप ही की कैटेगरी से रिलेटेड वीडियो बनाता होगा। अब उसके ऊपर भी आप एक डेडिकेटेड वीडियो बना सकते हो, ठीक है। या फिर आप लोग जो है उसमें जो सबसे ज़्यादा कीवर्ड जैसे मनोज दे हो गया दोस्तों, ठीक है। अब मनोज दे से रिलेटेड लोग सर्च करते हैं, Manoj De earning, Manoj De first payment, या मनोज दे कितना कमाता है यूट्यूब से, मंथली अर्निंग कितनी है, इस तरह के लोग कीवर्ड सर्च करते हैं। तो उन कीवर्ड को आप अपने डिस्क्रिप्शन में लिखोगे तो उससे आपको ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा, क्योंकि वो ऐसे सर्चेबल कीवर्ड है जो कि लोग सर्च करते हैं, ठीक है, उस यूट्यूबर से रिलेटेड। और वही अगर आप यूज़ करोगे तो आपकी वीडियो भी यूट्यूब कहीं ना कहीं दिखाएगा उसी वीडियो के सजेशन में, तो आपको इससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा, ठीक है।